जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो आज स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त है, तो स्वतंत्रता दिवस को आप लोग को ढेर सारी शुभकामनाएं। पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। तो हम लोग पीछे के लेक्चर में 1330 तक प्रश्न कर चुके थे और आगे देखेंगे 1331 प्रश्न को। ये जितने सारे प्रश्न आपको आज के क्लास में मिलेंगे वह एनसीईआरटी प्लस में एससीईआरटी लेवल के प्रश्न मिलेंगे। तो लेक्चर को पूरा देखने का प्रयास कीजिएगा, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। तो देखिए 1331 प्रश्न को, 1331 प्रश्न है कि यदि हमारे माता-पिता दोनों अथवा दोनों में से कोई एक भारतीय नागरिक हो, मतलब भारत का नागरिक हो, तो हम हो जाते हैं। तो हम जो हो जाते हैं उस जन जन्मजात नागरिक हो जाते हैं। भारतीय जब नागरिक की बात कर दिया तो हम जो होते हैं जन्मजात नागरिक हो जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो विकल्प ए हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। 1332 प्रश्न देखते हैं। 1332 प्रश्न है कि लोकतांत्रिक सरकार वह शासन व्यवस्था है जिसमें क्या होता है। तो वो लोकतांत्रिक सरकार वह शासन व्यवस्था है जिसमें सामान्य नागरिकों की जो है भागीदारी अपनी होती है, अपनी सुनिश्चित करनी होती है। तो यहाँ पे ए विकल्प जो हो रहा है ये बिल्कुल अच्छे तरीका से सही हो रहा है। यहाँ पे सही ऑप्शन जो है ए है। ओके, 1333 प्रश्न देखिए। 1333 प्रश्न है कि बड़े नगरों में स्थानीय स्वशासन की संस्थाएं क्या कहलाती है। तो बड़े नगरों में जो बड़े-बड़े नगर होते हैं, जैसे महानगर हो गया मुंबई, उसी तरह कह रहे हैं कि बड़े नगरों में स्थानीय स्वशासन की जो संस्थाएं कहलाती है वह नगर निगम कहलाती है। ये जो विकल्प हो रहा है यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं। 1334 प्रश्न है कि पंचायत समिति के प्रशासन का प्रबंध एक सरकारी अफसर करता है जिसे हम क्या कहते हैं। तो जो पंचायत समिति के जो प्रशासन होते हैं उसे हम प्रखंड, प्रखंड विकास पदाधिकारी, जिसको बीडीओ के नाम से जानते हैं। यहाँ पे जो दोस्तों ए विकल्प जो हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। पंचायत समिति, पंचायत समिति के प्रशासन की बात किया है, जो सरकारी अफसर होता है वह होता है बीडीओ, जिसको हम प्रखंड, प्रखंड विकास अधिकारी के नाम से जानते हैं। 1335 प्रश्न है कि भारतीय संविधान के जनक किसे माना जाता है। तो भारतीय संविधान के जनक डॉक्टर बी आर अंबेडकर, मतलब बी आर अंबेडकर को जाना जाता है। इसलिए यहाँ पे जो सी ऑप्शन हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। 1336 प्रश्न देखते हैं। 1336 प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय संविधान ने भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए हैं। तो भारतीय संविधान ने भारतीय नागरिकों को जो मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है वह है 6। यहाँ पे जो सी ऑप्शन हो रहा है ये बिल्कुल सत्य हो रहा है और यहाँ पे सही हो रहा है। ठीक है, तेरह सैंतीस प्रश्नों को देखते हैं। तेरह सौ जो सैंतीस प्रश्न है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चों को पटाखे बनाने वाले कारखानों में काम करते हैं। ठीक है, चौदह वर्ष से कम जो लोग होते हैं, लोअर फैमिली के होते हैं, तो काम की तलाश में चल जाते हैं या पटाखे बनाने लगते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम देने में से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है? हमारे देश में जो अधिकार बनाए गए हैं, कानून बनाए गए, तो यहाँ पे कौन से कानून का जो है अधिकार जो है असीमित हो रहा है, कौन सा उल्लंघन हो रहा है? तो बात करिए यहाँ पे दोस्तों बी विकल्प सही हो रहा है, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो हो रहा है यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है, तो राइट आंसर यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है। इसके बाद देखते हैं तेरह सौ अड़तीस प्रश्न है कि तेरह सौ अड़तीस प्रश्न है कि लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो लोकसभा का कार्यकाल पांच साल का होता है, सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ उनतालीस प्रश्न देखिए, तेरह सौ उनतालीस प्रश्न है दोस्तों कि भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलवाता है? तो भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो वही दिलवाते हैं। यहाँ पे जो बी विकल्प हो रहा है सही हो रहा है। तेरह सौ चालीस प्रश्न देखते हैं। तेरह सौ चालीस प्रश्न है कि जनसंख्या के संदर्भ में भारत का विश्व में स्थान कैसा है? तो जनसंख्या के संदर्भ में भारत का विश्व में स्थान दूसरा हो जाएगा। यहाँ पे जो बी ऑप्शन हो रहा है यह सही हो रहा है। तेरह सौ इकतालीस प्रश्न देखिए, तेरह सौ इकतालीस प्रश्न है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है? तो बात करें इनमें से कोई नहीं अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है। बात करें यहाँ पे जो विकल्प दिए गए हैं तीनों, तो इनमें से कोई भी जो अर्थव्यवस्था है इसको नियंत्रित नहीं करता है, तो इसीलिए यहाँ पे जो दोस्तों डी विकल्प हो रहा है सही ऑप्शन को सही कर रहा है। तेरह सौ बयालीस प्रश्न है कि भारत में अधिकांश अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है। तो भारत में अधिकांशतः जो अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है वह है कृषि में। यहाँ पे जो ए विकल्प हो रहा है यह सही हो रहा है। तेरह सौ तैंतालीस प्रश्न देखते हैं कि निम्नांकित फसलों में से कौन सी फसल नगदी फसल के रूप में जानी जाती है? तो नगदी फसल की बात किया है कि इसमें से कौन सी जो फसल है जो नगदी फसल के रूप में जानी जाती है, तो कपास जो हो जाएगा दोस्तों ये बिल्कुल राइट आंसर सही होगा, डी ऑप्शन, ये जो है नगदी फसल के रूप में जानी जाती है। इसके बाद देखते हैं तेरह सौ चौवालीस प्रश्न है कि आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भारत की गिनती होती है। तो आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भारत की गिनती जो है विकासशील राष्ट्र के रूप में या कह सकते हैं विकासशील राष्ट्र के संदर्भ में होती है। तो यहाँ पे जो सी विकल्प हो रहा है यह सही हो रहा है। तेरह सौ पैंतालीस प्रश्न देखते हैं कि भारत जो है बाहु बाहुल्य में आयात करता है। भारत जो है बाहुल्य में आयात करता है, एलपीजी का आयात करता है, liquefied petroleum gas, okay LPG हो गया, ओके।
अगला प्रश्न देखिए तेरह सौ छियालीस प्रश्न है कि भारत में उपभोक्ता अधिनियम कब पारित किया गया था? तो भारत में उपभोक्ता अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ देखिए यहाँ पे सैंतालीस प्रश्न है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? सरदार सरोवर बांध जो है नर्मदा नदी के तट पर बनाया गया है। यहाँ पे जो सी विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं तेरह सौ अड़तालीस। तेरह सौ अड़तालीस प्रश्न है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में से संबंधित है या किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो जरूर याद करिएगा, अच्छा प्रश्न है ये। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है खेल कूद के संदर्भ में, माफ कीजिएगा फिल्म के संदर्भ में दिया जाता है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार फिल्म के संदर्भ में दिया जाता है। यहाँ पे जो राइट आंसर सही हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। तेरह सौ उनचास प्रश्न देखिए कि किस राज्य में एलोरा की गुफाएं पाई जाती है? तो उस राज्य का नाम हो जाएगा महाराष्ट्र। यहाँ पे जो महाराष्ट्र में जो है एलोरा की गुफाएं पाई जाती है। तेरह सौ पचास प्रश्न है कि विडंबना, माफ कीजिएगा विंबलडन चैंपियनशिप किस खेल से संबंधित है? विंबलडन चैंपियनशिप जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये टेनिस खेल से संबंधित है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ इक्यावन प्रश्न देखिए, विश्व प्रसिद्ध थार रेगिस्तान किस राज्य में स्थित है? विश्व प्रसिद्ध थार रेगिस्तान किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में हो जाएगा। रेगिस्तान जो है थार रेगिस्तान कहाँ पे है? तो राजस्थान में शहर में स्थित है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। ये बहुत सुन, ये सरल सा प्रश्न आ गया है कि तेरह सौ बावन की भारतीय, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो आप लोग को पता है भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ हो जाएगा। तेरह सौ तिरपन प्रश्न देखिए, तेरह सौ तिरपन प्रश्न है कि श्वेत क्रांति किस चीज के उत्पादन से संबंधित है? सुंदर सा प्रश्न है। श्वेत क्रांति की बात आ गया तो वह दूध उत्पादन से रिलेटेड हो जाएगा। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ चौवन प्रश्न देखिए, तेरह सौ चौवन प्रश्न है कि नील नदी गिरती है, नील नदी गिरती है, तो नील नदी की बात आ गया, नील नदी भूमध्य सागर में गिरती है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए तेरह सौ पचपन प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन सा स्थान सर्वाधिक वर्षा के लिए प्रसिद्ध है? तो सर्वाधिक वर्षा के लिए मानसीराम जो है यह स्थान पर सबसे ज्यादा जो है वर्षा होती है। तेरह सौ छप्पन प्रश्न देखिए, तेरह सौ छप्पन प्रश्न है कि कोचिन जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? कोचिन जो है जहाज निर्माण के लिए, जहां पे जहाज का निर्माण होता है, बनाया जाता है ढांचा वो, तो वहां पे कोचिन उसके लिए प्रसिद्ध है। ये विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ संतावन प्रश्न है कि काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? काला सागर जो है रूस देश के दक्षिण में स्थित है। यहाँ पे जो बी ऑप्शन हो रहा है सही हो रहा है। तेरह सौ अंठावन प्रश्न देखिए, तेरह सौ अंठावन प्रश्न है कि इंदिरा गांधी नहर किस राज्य में निर्मित की गई है? इंदिरा गांधी नहर जो है गुजरात राजस्थान राज्य में निर्मित की गई है। यहाँ पे जो डी ऑप्शन हो रहा है सही हो रहा है। तेरह सौ उनसठ प्रश्न देखिए कि भारत में आलू कौन लाए थे? भारत में आलू कौन लाए थे? तो पुर्तगाली के द्वारा जो है भारत में आलू को लाया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है।
तेरह सौ साठ प्रश्न है कि विविधास्पद पुस्तक लाजा कि, किसके द्वारा लिखी गई, इस राइटर का क्या नाम है? तो इसका नाम है तस्लीमा नसरीन के द्वारा जो है विपदास्पद पुस्तक लाजा को लिखा गया है। यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है। तेरह सौ इकसठ प्रश्न देखते हैं। तेरह सौ इकसठ प्रश्न है कि ए मेरे वतन के लोगों आंख में भर लो पानी, जैसे आज पंद्रह अगस्त है तो ए मेरे वतन के लोगों आंखों में भर लो पानी, ये गीत जो है किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये प्रदीप के द्वारा लिखा गया है गीत है। यहाँ पे जो सी ऑप्शन हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे तेरह सौ बासठ प्रश्न है दोस्तों। तेरह सौ बासठ प्रश्न है कि गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम क्या थी? तो गुलबदन बेगम जो है हुमायूंनामा की लेखिका थी और हुमायूं की बहन थी। दो और चार विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। देखते हैं ऑप्शन में दिया है, जी हाँ दिया है, तीसरा विकल्प में यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया है, दो और चार सही है। तो याद करिएगा गुलबदन बेगम जो थी हुमायूं नामा की लेखिका थी और हुमायूं की बहन थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। तेरह सौ तिरसठ प्रश्न है कि संविधान का चौहत्तरवां संशोधन किससे रिलेटेड है? तो संविधान का जो चौहत्तरवां संशोधन है वह शहरी स्थानीय संस्थाओं से रिलेटेड है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ चौसठ प्रश्न है कि ए एम खुसरो मतलब अमीर खुसरो जो थे ये किससे रिलेटेड है? तो ये ग्यारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे ए एम खुसरो। माफ कीजिएगा, अमीर खुसरो की नहीं बात किया है, ए एम खुसरो की बात किया है। तो ये ग्यारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न देखिए तेरह सौ पैंसठ प्रश्न है कि स्वराज, स्वराज दल का विश्वास था, स्वराज दल का विश्वास किस पर था? तो संपूर्ण स्वराज में जो था स्वराज दल का विश्वास था। राइट आंसर यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो रहा है। तेरह सौ छाछठ प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे बात करें तो महादेव गोविंद रानडे जो है यह जस्टिस पार्टी से रिलेटेड नहीं है। सी ऑप्शन जो है यहाँ पे गलत हो रहा है, ये ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है। ठीक है, आप लोगों को समझ में अच्छे तरीका से आ, आ रहे होंगे प्रश्न। तेरह सौ सड़सठ प्रश्न है कि ऋग्वेद काल के देवता किसे माना जाता है? ऋग्वेद काल के देवता जो है इंद्र और अग्नि को माना जाता है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ अड़सठ प्रश्न देखते हैं। तेरह सौ अड़सठ प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध के प्रभाव से जो गणिका बौद्ध भिक्षु बन गई थी उसका क्या नाम था? तो वह उनका नाम जो था आम्रपाली था। यहाँ पे जो ए विकल्प हो रहा है सही हो रहा है। तेरह सौ उनासी प्रश्न देखते हैं कि ध्वनि का वेग कहाँ पे सबसे ज्यादा होता है? तो सूखी हवा से लेकर नमी हवा में जो ध्वनि का वेग होता है दोस्तों बिल्कुल अधिक होता है। तो यहाँ पे बी विकल्प सही हो रहा है। तेरह सौ सत्तर प्रश्न देखिए, एक लड़की बैठते हुए एक झूला झूल रही है, यदि वह लड़की झूले पर खड़ी हो जाती है तो वह झूलने की समय की अवधि क्या होती है, घट जाती है। यहाँ पे जो बी ऑप्शन है बिल्कुल सही हो रहा है, सीधा सीधा लग रहा है कि वह झूले के समय की अवधि से क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तेरह सौ इकहत्तर प्रश्न देखिए कि दो रेल संधियों के बीच का अंतराल रखा जाता है। दो रेल, दो रेल संधियों के बीच का जो जो स्थान रखा जाता है वह रेखीय विस्तार को समायोजित करने के लिए जो है उसको स्थान को रखा जाता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हुआ है।
तेरह सौ बहत्तर प्रश्न देखिए, तेरह सौ बहत्तर प्रश्न है दोस्तों कि एक चमकते धातु के फलक जिसमें एक खुरदार काले धब्बे हैं जो लगभग 4000 केल्विन तक गर्म किया जाता है तो एवं तुरंत एक अंधेरे कमरे में ला दिया जाता है, तो इसके बाद वहां पे क्या परिणाम देखने को मिलता है, यहाँ पे कथन सही करना है कि फलक के जो सभी जगह की अपेक्षा धब्बा जो है उज्जवल तर दिखाई दे, देगा। यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो रहा है। यहाँ पे देखते हैं तेरह सौ तिहत्तर प्रश्न जो है कि कई वस्तुएं अधिक निम्न ताप पर अपने वैद्युतीय प्रतिरोध खो बैठती है, इन वस्तुओं को हम क्या कहते हैं? तो इन वस्तुओं को हम अतिचालक के नाम से जानते हैं। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ चौहत्तर प्रश्न है दोस्तों कि यदि किसी तत्व में विद्युत धारा को दोगुना किया जाता है तो उसमें उत्पादित जो ऊष्मा होती है वह चौगुना हो जाती है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, तेरह सौ पचहत्तर प्रश्न है दोस्तों कि एक दो सौ वोल्ट पचास वाट की विद्युत बल्ब को 22 घंटे जलाया जाता है तो एक किलो वाट घंटा में ऊर्जा की खपत कितनी होती है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है ये और बहुत ये मस्त प्रश्न भी है। तो इसमें अगर बात करें तो इसको बनाना होगा kilo watts unit. Kilo watts unit का एक फॉर्मूला होता है दोस्तों, वाट गुणे घंटा, वाट गुणे घंटा बटा में कितना होता है सौ। तो यहाँ पे पचास वाट दिया है, घंटा कितना दिया है बाईस दिया है और एक हजार वाट होता है। कितना होता है दोस्तों, एक हजार वाट होता है। तो यहाँ पे कटा देंगे तो पचास दूनी के सौ हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यहाँ से ग्यारह कटाएंगे, यहाँ से दस कटाएंगे, ग्यारह बटा में दस बराबर वन पॉइंट वन। यहाँ पे जो डी विकल्प हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। तेरह सौ छिहत्तर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कण एक परमाणु के द्रव्यमान को निर्धारित करता है? तो न्यूट्रॉन यहाँ पे और प्रोटॉनों की संख्या जो होगा ये बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, तेरह सौ सतहत्तर प्रश्न है कि नाभिकीय रिएक्टरों में भारी जल का प्रयोग क्यों होता है? तो नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग जो है द्रुत न्यूट्रॉन की गति को कम करने के लिए जो है भारी जल का प्रयोग होता है दोस्तों। बी ऑप्शन सही हो रहा है। तेरह सौ अठहत्तर प्रश्न है कि पृथ्वी की परपट्टी में सबसे बहुमूल्य तत्व कौन सा होता है? तो ऑक्सीजन जो होता है यहाँ पे यह सही होगा, सबसे ज्यादा मात्रा में होता है, बहुमूल्य तत्व होता है। तेरह सौ उनासी प्रश्न है कि न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ अस्सी प्रश्न है कि तत्वों जिनमें विभिन्न नाभिकीय आवेश होते हैं परंतु समान द्रव्यमान संख्या होते हैं उनको हम समभारी के नाम से जानते हैं। डी ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ इक्यासी प्रश्न देखिए, तेरह सौ इक्यासी प्रश्न है कि केंद्रक का उस इसके न्यूक्लियन से गठन इसमें होता है, क्या होता है? सुंदर सा प्रश्न है। इसके न्यूक्लियन के गठन में द्रव्यमान में जो है घटाव होता है, ये विकल्प सही हो रहा है। तेरह सौ बयासी प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से किसका उच्चतम गलनांक होता है? किसका उच्चतम गलनांक होता है? तो सोडियम क्लोराइड का उच्चतम गलनांक होता है NaCl जिसको हम कहते हैं। बी ऑप्शन सही हो रहा है। तेरह सौ प्रश्न देखिए दोस्तों, तेरह सौ तिरासी प्रश्न एक निम्नलिखित के जलीय घोल से होकर एक विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है, वह कौन सा विखंडित होगा? तो वहां पे जो है सिल्वर नाइट्रेट विखंडित हो जाता है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ चौरासी प्रश्न देखिए कि ऑक्जेलिक अम्ल घोल के विरुद्ध कास्टिक सोडा घोल का अनुमान के लिए अच्छा सूचक होता है। तो इसके बात करें ऑक्जेलिक, यहाँ पे जो होगा फेनोल्फथलीन, यहाँ पे जो डी ऑप्शन हो रहा है ये सही हो रहा है। तेरह सौ पचासी प्रश्न देखिए, तेरह सौ पचासी प्रश्न है कि यदि एक लौह तार को कॉपर सल्फेट के घोल में रखा जाता है तो यहाँ पे जो है तांबा अवक्षेपित हो जाता है, यहाँ पे ये विकल्प सही हो रहा है। तेरह सौ छियासी प्रश्न है कि जल के क्वथनांक को, को, आ, को तापक्रम के रूप में परिभाषित किया जाता है। जल के क्वथनांक को तापक्रम के रूप में जो है परिभाषित किया जाता है, क्योंकि जल का जो वाष्प दाब होता है वह वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तेरह सौ सतासी प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि जब किसी घोल को एक अर्ध पारगम्य द्वारा उसके विलायक से पृथक किया जाता है तब उसके घटने तब वह जो घटना होती है उसे क्या कहते हैं, उसे परासरण के नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पे जो सी ऑप्शन हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। और लास्ट प्रश्न देखते हैं तेरह सौ अट्ठासी के जल स्नेहक कोलाइडी को जाना जाता है। तो जल स्नेहक कोलाइडी को जो है यहाँ पे जल स्नेहक कोलाइडी को हम लोग द्रव स्नेही के रूप में जानते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तो ये क्लास में हम लोग तेरह सौ अट्ठासी प्रश्न किए। कैसा लगा आप लोग को ये क्लास आज का, आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, जितना हो सके आप लोग शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा। तब तक के लिए आप लोग को दिल से जय हिंद, जय भारत।